C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। तीसरी जमात के लिए माहौलियाती साइंस की समई दरसी किताब Aas Pass का सबक नंबर पाँच, chhotu का घर, सफ़ा नंबर तीस। इस सफ़े पर चार तस्वीर दी गई हैं। तस्वीर का उन्वान है, chhotu पहली बार मुंबई आया। पहली तस्वीर में chhotu सड़क के किनारे पर खड़ा है और सड़क पर गाड़ियाँ नज़र आ रही हैं। सड़क की दूसरी तरफ एक बुज़ुर्ग, एक खातून और एक बच्चा गुजर रहे हैं। दूसरी तस्वीर में तेज़ बारिश हो रही है और chhotu सड़क के किनारे एक चादर ओढ़े बैठा है। दो बच्चे भाग रहे हैं। तीसरी तस्वीर में chhotu एक सीमेंट के पाइप के अंदर लेटा हुआ है। चौथी तस्वीर में chhotu सीमेंट के पाइप के बाहर बैठा ईंटों के चूल्हे पर कुछ पका रहा है। सफ़ा नंबर इकतीस। यहाँ दो तस्वीर दी गई हैं जो कि chhotu के सफ़र से मुताल्लिक़ हैं। पहली तस्वीर में chhotu अपनी सीमेंट के पाइप के बाहर सड़क के किनारे खड़ा है और सड़क की दूसरी जानिब दूसरा बच्चा मोनू खड़ा है। सड़क पर कुछ गाड़ियां आ जा रही हैं और एक मुसाफिर सड़क पार कर रहा है। दूसरी तस्वीर में सीमेंट के पाइप के बाहर chhotu और मोनू बैठे हुए हैं। तस्वीर में chhotu की कहानी बताई गई है। गौर से देखकर बताओ, chhotu ने पाइप को देखकर क्या सोचा? chhotu ने पाइप का किस तरह से इस्तेमाल किया? chhotu ने पाइप और आसपास की जगह को किन-किन हिस्सों में बांटा? chhotu को उस घर के किस हिस्से में ज़्यादा वक्त गुजारना पसंद होगा? आपके ख्याल में chhotu ने मोनू को भी पाइप में रहने को क्यों कहा होगा? makaan कब घर बन जाता है? इस पर तबादला ख्याल कर makaan और घर के फ़र्क को वाज़े करने में मदद मिलेगी। सफ़ा नंबर बत्तीस। अपने घर की तस्वीर कॉपी में बनाओ और उसमें रंग भरो। तुम्हारे घर में तुम्हारे साथ कौन-कौन लोग रहते हैं? Dash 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 dash.
chhotu ने पाइप को अलग अलग हिस्सों में बांटा। तुम भी अपने घर के अलग अलग हिस्सों के नाम लिखो। डैश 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 डैश। एक दिन में तुम घर के किस हिस्से में कितना वक्त गुजारते हो? क्या घर का कोई ऐसा हिस्सा है जहाँ घर का कोई ख़ास फ़र्द ज़्यादा वक्त गुजारता है? क्या घर का कोई ऐसा भी हिस्सा है जिसमें घर का कोई ख़ास फ़र्द जाता ही नहीं है या बहुत कम जाता है? अपने घरों में हम लोग रहते ही हैं, लेकिन हमारे साथ साथ कुछ जानवर भी रहते हैं। कुछ हमारी मर्ज़ी से, कुछ बिन बुलाए मेहमान की तरह। बच्चों से उनके घर के बारे में बहुत हसास तरीके से, हमदर्दी से गुफ्तगू करने की ज़रूरत है। घर मुख्तलिफ़ तरह के होते हैं। इस बात को जहन में रखते हुए सबक में कमरों के बजाय घर के हिस्सों का इस्तेमाल किया गया है। घर के मुख्तलिफ़ हिस्सों में घर के लोगों का जाना या ना जाना उनके घर के तौर तरीक़े और जिनसी तास्सुबात को ज़ाहिर करता है। सफ़ा नंबर तैंतीस। इस सफ़े पर एक नज़्म दी गई है जिसका उन्वान है प्यारा घर। इस नज़्म के चारों तरफ़ मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं। कहीं चूहे, छिपकली, दरख्त और एक बच्चा, साथ ही मकड़ी और मकड़ी का जाला और कुछ मक्खियाँ नज़र आ रही हैं। नज़्म, घर प्यारा। सदा यही तो कहती हो माँ, घर ये सिर्फ़ हमारा अपना। लेकिन माँ कैसे मैं मानूं, घर तो ये कितनों का अपना। देखो तो कैसे ये चूहे खेल रहे हैं पकड़म पकड़ाई, कैसे मच्छर टहल रहे हैं, कैसे मस्त पड़ी है मकड़ी। और छिपकली को तो देखो, चलती है जो गश्त लगाती। अरे कतारे बांधे बांधे कहाँ चींटियाँ दौड़ी जाती। और इधर आँगन में देखो, पंछी कैसे झपट रहे हैं, बिल्कुल बाजी और मैं जैसे, किसी बात पर झगड़ रहे हैं। इसीलिए तो कहता हूँ माँ, घर ना समझो सिर्फ़ हमारा, सदा सदा से जो भी रहता, सबका ही है ये घर प्यारा। बच्चा टोली, भारत ज्ञान विज्ञान समिति, हिंदी से तर्जुमा। क्या तुम जानते हो चूहे में देखने की सलाहियत कम होती है, लेकिन सूंघने, छूने और जायके वाली सलाहियत बहुत ही तेज़ होती है। सफ़ा नंबर चौंतीस।
ऐसे दो जानवरों की तस्वीरें बनाओ जो बिन बुलाए मेहमान की तरह हमारे घर में रहते हैं। तस्वीर के नीचे उनके नाम भी लिखो। यहाँ तस्वीर बनाने के लिए जगह दी गई है। तुम अपने घर को कैसे साफ रखते हो? तुम्हारे घर में सफाई का काम कौन-कौन करते हैं? तुम घर का कूड़ा कचरा कहाँ डालते हो? क्या तुम्हारे घर के Aas Pass सफाई रहती है? सफ़ा नंबर पैंतीस। देखो लता का घर कैसे खूबसूरती से सजा हुआ है। क्या तुम अपने घर को किसी ख़ास तरीके से सजाते हो? कब कब और कैसे सजाते हो? सफ़े की बाईं जानिब एक दरवाजे की तस्वीर दिखाई गई है। दरवाजे की ऊपरी तरफ एक बंदरवार लटका हुआ है और दरवाजे के बाहर एक रंगोली बनाई गई है। अपने साथियों से मालूम करो कि वो अपने घर को कब और कैसे सजाते हैं। तुम अपने घर को किन-किन चीज़ों से सजाते हो, उनके नाम लिखो। सबक में हर एक बच्चे से मुख्तलिफ तकरीबात के मौके पर उसके घर की सजावट के बारे में पूछा गया है। बच्चों से मुख्तलिफ मौक़ों पर घर सजाने के तरीक़ों के बारे में पूछने से ये बात सामने आती है कि मुख्तलिफ त्योहारों में मकामी सतह पर तैयार की जाने वाली अशिया का इस्तेमाल हम किन मुख्तलिफ तरीक़ों से कर सकते हैं। इसी के साथ चौबीस असबाक की किताब Aas Pass का पांचवा सबक chhotu का घर ख़त्म होता है। सौती ताउन, तलत खान।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.